नमस्कार, News24 Bihar & Jharkhand देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं उज्जवल मिश्रा। तो Tejashwi Yadav का आज cbi की जो दूसरी चार्जशीट दाखिल हुई है उसमें नाम आया है। ये पूरा स्कैम था, land for job scam. Sukesh Ranjan ji हमारे साथ हैं, इन्होंने ही इस पूरे स्कैम का पर्दाफाश किया था। आज Tejashwi Yadav का उसमें नाम आया है। हालांकि आ, उनकी दोनों बेटियां पहले से ही नाम था, सभी का नाम था, लेकिन तेजस्वी का नाम आज आना, और इस टाइम वो आ, Bihar में डिप्टी सीएम के पद पर हैं, तो ऐसे में Bihar की पूरी राजनीति में और देश भर की राजनीति में हलचल मच गई। तो आज पहले इस समझेंगे कि आखिर ये स्कैम क्या था, बहुत आसान सी भाषा में सुकेश जी हमें समझाएंगे कि ये स्कैम क्या था और उसके बाद इसका इंपैक्ट क्या पड़ेगा आगे की राजनीति पर, वो भी समझने की कोशिश करेंगे। तो सर, बहुत आसान सी भाषा में आप समझें, क्योंकि आपने तो पूरी इस पर रिसर्च की थी, आपने ही इसको उजागर किया था। क्या था ये स्कैम पूरा?
उज्जवल, मुझे बिल्कुल ठीक ठीक याद नहीं है, लेकिन जैसा नाम सजेस्ट करता है land for job,
hmm
lalu yadav rail मंत्री थे और ग्रुप डी की जो वैकेंसीज होती हैं या जो नौकरियां होती हैं उसमें नौकरी मिलना या देना आसान था।
हम्म
जिस दौरान वो रेल मंत्री थे तो ऐसा जब हमने इन्वेस्टिगेट किया तो पाया कि आ, कई जगह ऐसा हुआ कि किसी की ज़मीन है, उस ज़मीन को lalu yadav या उनके परिवार के नाम पे वो ज़मीन ट्रांसफ़र हुई और उसी परिवार के लोग किसी एक व्यक्ति को, दो व्यक्तियों को नौकरी मिल गई।
हम्म
अब ये एविडेंस काफ़ी होता है ये उजागर करने के लिए कि इसमें कोई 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 डर्टी गेम तो नहीं हुआ है, कोई लेन देन तो नहीं हुआ है।
हम्म
ऐसे कई एग्जाम्पल हमारे इन्वेस्टिगेशन में मिले थे।
हम्म
उसका एक दूसरा सिरा था, उसकी भी इन्वेस्टिगेशन हो रही है। दो होटल जो लीज पे दिए गए थे रेलवे को, वो होटल चाणक्य जो पटना में है उस कंपनी को दिया गया था और उस दौरान भी उनसे भी ज़मीन का एक टुकड़ा पटना में खरीदा गया था, उसकी भी इन्वेस्टिगेशन अलग से चल रही है।
खरीदा गया था। हम्म
इस land for job scam में पहले Tejashwi Yadav का नाम नहीं था,
हम्म
बाद में जोड़ा गया, ऐसी जानकारी मिली। आरोपी के तौर पे चार्जशीट में पहली बार वो सामने दिखे हैं जब उनसे कई बार पूछताछ हुई है।
नाम आया।
ये तो केस का मेरिट हो गया कि ये दरअसल ये पूरी स्टोरी क्या है और ये पूरा स्कैम क्या है। मुझे अच्छे से याद है जब lalu yadav रेल मंत्री से हटे थे तो ममता बनर्जी रेल मंत्री हुई थी और इस स्टोरी के चलने के बाद जो विपक्षी पार्टियां थी, जो आज उनके साथ है जेडीयू, उन्होंने शिकायत की थी कि इसमें घपला हुआ है, घोटाला हुआ है, इसकी जांच होनी चाहिए। उन्होंने एक प्रतिवेदन प्रधानमंत्री को दिया था, प्रधानमंत्री से ये बात ममता बनर्जी तक पहुंची, ममता बनर्जी ने cbi को रेफर किया केस। अब हमारे यहाँ की व्यवस्था देखिए,
हम्म
केज्ड पैरेट सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, तो कई बार लगता है कि केज्ड पैरेट ही था। एक बार या दो बार cbi ने केस क्लोज कर दिया कि एविडेंस नहीं मिले।
नहीं है।
सनद रहे कि 2009 से लेकर 14 तक भी यूपीए की सरकार थी,
हम्म।
आरजेडी सरकार में शामिल नहीं थी, लेकिन सरकार को समर्थन कर रही थी। lalu yadav तब रेल मंत्री नहीं थे। 14 के बाद भी कोई तेजी नहीं आई इसमें। तेजी तब आई जब 15 में नीतीश कुमार lalu yadav से मिल गए,
हम्म।
17 में उन्होंने फिर से छोड़ दिया, तो 17 के बाद
हम्म।
फिर से थोड़ी तेजी आई। और जब दोबारा 20 में जब सरकार बनी बीजेपी और जेडीयू की, और उसके बाद नीतीश कुमार ने फिर से दूसरा रास्ता अख्तियार किया, फिर से वो आरजेडी के साथ चले गए, तो फिर से तेजी आ गई। तो टाइमिंग, टाइमिंग उज्ज्वल सजेस्ट करता है कि cbi की जांच कितनी ट्रांसपेरेंट है, कितनी ऑब्जेक्टिव है। और इसीलिए विपक्ष इस बात को लेकर हंगामा कर रहा है कि आखिर किसी को डराने के लिए, दबाने के लिए पॉलिटिकल मोटिव से आप cbi का इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं, ईडी का इस्तेमाल तो नहीं कर रहे हैं, और इसीलिए सारा हंगामा है। तो सारा ध्यान केस की ऑब्जेक्टिविटी से हटकर उसके पॉलिटिकल मोटिव पे चला आता है कि सरकार पॉलिटिकली मोटिवेटेड काम कर रही है।
अच्छा, अभी कुछ दिन पहले तेजस्वी ने खुद कहा भी था कि अभी तक तो मेरा नाम नहीं है, लेकिन हो सकता है एक सप्लीमेंट्री चार्जशीट लाकर मेरा नाम उसमें लिख दिया जाए, मेरा नाम सामने आ जाए। तो लोग अब वो भी याद कर रहे हैं, उनकी पार्टी के प्रवक्ता भी बोल रहे हैं कि ये तो पहले ही तेजस्वी ने कहा था।
कोई भी व्यक्ति जो पॉलिटिकल है, जो शार्प है, वो इसको प्रीएम्प्ट करने की कोशिश करेगा। उसमें Tejashwi Yadav का क्या रोल है? जब ये मामला उजागर हुआ था, Tejashwi Yadav बालक भी बालिग भी नहीं थे मेरी जानकारी में। 2007 में मुझे लगता है कि मैंने ये स्टोरी की होगी या 2008 में की होगी। Tejashwi Yadav की उम्र उस समय कम रही होगी। Tejashwi Yadav एक, एक मच्योर नेता के तौर पे उभरे हैं, उन्हें मालूम है कि इस केस में उनका नाम आ सकता है और इसी को देखते हुए उन्होंने प्रीएम्प्ट करते हुए ये कहा था कि हो सकता है कि मेरा नाम चार्जशीट में डाल दिया जाए। तो दरअसल होता यह है कि जब एजेंसीज अपने आकाओं के आशा के अनुरूप काम करने लगती हैं या उनके डायरेक्शन में काम करने लगती है या उनका एक्शन ये सजेस्ट करता है कि शायद इस वक्त इनको कहा गया है कि थोड़ा खींचना है, डोर खींचनी है, तो उस हिसाब से काम करते हैं। और इसलिए शायद ऐसे घोटालों का, ऐसे स्कैम का को लॉजिकल कंक्लूजन तक पहुंचा पाना मुश्किल होता है और लोगों का भी ध्यान हटने लगता है कि शायद नहीं हुआ था क्या, ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड तो नहीं है, ये परेशान करने के लिए तो नहीं है।
तो या तो cbi इस केस में अगर उसको कुछ मिलना था तो पहले मिलना था, उसको कंक्लूजन तक पहुंचाना था, सजा दिलवानी थी, तो केस को क्लोज कर देना, फिर से केस को ओपन कर देना, इन्वेस्टिगेशन में कभी तेजी आ जाना, कभी उसमें ठहराव सा दिखना, ये एक्शन सजेस्ट करते हैं कि सब कुछ फ्री और फेयर तरीके से नहीं हो रहा है, इसके पीछे politics है। और politics इसलिए होगी क्योंकि प्रधानमंत्री ने हाल के दिनों में भ्रष्टाचार को एक बड़ा मुद्दा बनाया है। उन्होंने कहा है कि जो दल विपक्षी एकता की कोशिश कर रहे हैं वो परिवारवादी हैं, वो भ्रष्टाचारी हैं और ये उनका एक समूह है जो मुझे रोकने के लिए खड़े हुए हैं। तो उसको एक पॉलिटिकल नैरेटिव प्रधानमंत्री ने दे दिया है कि तमाम लोग, और आप तमाम पार्टियों को देखें तो lalu yadav की पार्टी है, मुलायम सिंह यादव की पार्टी है, ममता बनर्जी की पार्टी है। ममता बनर्जी चूंकि अभिषेक बनर्जी उनकी पार्टी में उनके भतीजे हैं, उसको बढ़ाने का आरोप उनके ऊपर है कि नंबर टू पार्टी में वही हैं, आगे चलकर वही बैटन पकड़ने वाले हैं, तो वो हैं, स्टालिन हैं, वो करुणानिधि के बेटे हैं। तो तमाम ऐसे दल जो एक साथ आ रहे हैं वो प्रधानमंत्री को ये कहने का मौका देते हैं कि ये तमाम परिवारवादी पार्टियां हैं और सबके ऊपर कभी ना कभी भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं। दिक्कत यह है कि भ्रष्टाचार के आरोप तो अजीत पवार पे भी मिले थे, लगे थे, लेकिन आज वो बीजेपी के साथ है।
बीजेपी के साथ है,
अब मुझे डर इस बात का है कि प्रधानमंत्री जब भाषण देंगे तो उन्हें ये कहना पड़ेगा कि आ, ये जो एनसीपी है शरद पवार गुट, वो भ्रष्टाचारी है, क्योंकि अजीत पवार तो उनके साथ मिल चुके हैं।
आ गए।
छगन भुजबल जो हाल तक जेल में थे वो आज की तारीख में मंत्री हैं। तो भ्रष्टाचार दरअसल बैकसीट ले लेता है जब इस तरीके के वाकयात सामने आते हैं कि कई बार आप अपने पॉलिटिकल कन्वीनियंस से उन लोगों के साथ मिल जाते हैं जिनको आप भ्रष्टाचारी कहते हैं। प्रधानमंत्री ने खुद भ्रष्टाचारी कहा है इन लोगों को, लेकिन पॉलिटिकल कन्वीनियंस है कि उनसे आप मिल गए क्योंकि आप महाराष्ट्र में दो दो हाथ करना चाहते हो कांग्रेस, एनसीपी और शिवसेना के गठबंधन से। इसीलिए मैं कहता हूं कि भ्रष्टाचार इस देश में बहुत बड़ा मुद्दा कभी नहीं बन पाता। मुद्दा अगर बन भी जाता है तो टू जी का इतना हंगामा हुआ, लेकिन आज की तारीख में क्या है, अधिकतर लोग बरी हो चुके हैं, अधिकतर लोग उसमें से जीत कर फिर से पार्लियामेंट में हैं, अधिकतर पार्टियां जिन पार्टियों से वो आते हैं वो फिर से सरकार में हैं। और इसीलिए भ्रष्टाचार मैं कहता हूं कि वो बैकसीट ले लेता है। भ्रष्टाचार के मसले पे जीरो टॉलरेंस होनी चाहिए। वो जीरो टॉलरेंस कहने के लिए तो है, आपके आपके शब्दों में झलकती है, लेकिन आपके डीड्स में नहीं झलकती।
अच्छा, पिछले दिनों जब Tejashwi Yadav का ये बयान आया था तब भी हमने एक शो किया था, तेजस्वी को गिरफ्तारी का डर सता रहा है इस नाम से, तब भी ये सेंट्रल एजेंसीज के बारे में हमने डिस्कस किया था और आज फिर वो मुद्दा उठा है कि अब विपक्षी एकता की बात हो रही है, इसलिए मतलब लोग अब ये नैरेटिव सेट कर रहे हैं, या ये कहूँ कि Tejashwi Yadav की पार्टी या विपक्षी ये नैरेटिव सेट कर रहे हैं कि ये सेंट्रल एजेंसीज अब पूरी तरह से सरकार के अंडर में काम कर रही है।
तो ये सही है? और अगर है तो फिर क्या ऐसा होना चाहिए?
ये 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 आरोप बिल्कुल नहीं होना चाहिए। मैं मैं कुल मिलाकर यही कह रहा हूं कि भ्रष्टाचार के केसेस में ज़ीरो टॉलरेंस होनी चाहिए और एक आदर्श स्थिति ऐसी होती है कि चाहे वो ईडी हो, चाहे वो cbi हो, चाहे वो इनकम टैक्स हो, वो केस के मेरिट के हिसाब से काम करें। लेकिन अधिकतर केसों में ये देखा जाता है, आप मुलायम सिंह अब दिवंगत हो चुके हैं, नहीं रहे हैं, लेकिन उन पे आय से अधिक संपत्ति का मामला था। cbi ने सुप्रीम कोर्ट में कई बार अपना स्टैंड बदला। जिस समय आ, उनको आ, सरकार को समर्थन करना था, जिस समय न्यूक्लियर डील का मामला था, उस समय cbi ने कुछ दूसरा स्टैंड लिया सुप्रीम कोर्ट में, बाद में अपने स्टैंड को चेंज कर लिया। तो इसी को कहते हैं पॉलिटिकल कन्वीनियंस के हिसाब से जब cbi काम करने लगे तो लोगों का भरोसा उठने लगता है। आपके आपका काडर, आपके समर्थक ये सोचने लगते हैं या उनके अंदर ये बात घर कर जाती है या ग्रिल करके पहुंचाए जाए पहुंचाने की कोशिश होती है कि दरअसल मुझे हॉन्ट किया जा रहा है, दरअसल मुझे विक्टिमाइज किया जा रहा है, दरअसल मुझे टारगेट किया जा रहा है। Tejashwi Yadav बहुत कन्वीनियंट तरीके से, और उनके पास चूंकि ये सारे वाकयात सबके सामने हैं, इसलिए उनके पास कहने का मौका है कि ये लोग मुझे जेल में भी डालेंगे। उनका काडर ये कहेगा कि 24 के चुनाव के पहले तेजस्वी को नीतीश कुमार पे प्रेशर डालने के लिए तेजस्वी को जेल भी भेजा जा सकता है, जिसकी आशंका Tejashwi Yadav जता रहे हैं। पहले उन्होंने कहा था कि चार्जशीट में मेरा नाम होगा, अब उनका चार्जशीट में नाम है, अब हो सकता है कि इस बिना पे उनकी गिरफ्तारी हो जाए। तो उनके उनका समर्थक ये समझेगा कि चूंकि तेजस्वी और नीतीश कुमार मिल गए हैं, वो बीजेपी से लोहा ले रहे हैं। 2015 में जब दोनों मिलकर चुनाव लड़े थे तो बीजेपी वहां तमाम, उस समय मैं बार बार कहता हूं कि 2014-15 वो ऐसा समय था जब नरेंद्र मोदी पीक पे थे, पूरे देश में उनकी तूती बोल रही थी और वो एक अश्वमेघ यज्ञ के घोड़े की तरह उनका रथ निकला था कि कौन रोक के दिखा सकता है। लेकिन जैसे नीतीश कुमार और lalu yadav मिले, विधानसभा का चुनाव बुरी तरीके से हार गई बीजेपी वहां। तो ऐसे में ये पूरा मुद्दा पॉलिटिकल हो जाता है और अब देखेंगे आप कि पॉलिटिकल बयानबाजी इस पे बढ़ेगी। तेजस्वी के लोग, तेजस्वी, उनके पिताजी lalu yadav, वो तमाम लोग इस बात के इर्द गिर्द ये पूरा एक एक रचना होगी इस बात की कि अपने काडर तक पहुंचा जाए, उनको ये बताया जाए कि कैसे उनको विक्टिमाइज करने की कोशिश हो रही है, थ्रेटन करने की कोशिश हो रही है, लेकिन हम डरने वाले नहीं हैं, हम इनसे लड़ेंगे। तो वो एक पॉलिटिकल रिजॉल्व दिखाता है उनका और ये उनके काडर को मजबूत करता है, ऑन टोज करता है कि हमारे नेता को परेशान किया जा रहा है और कुल मिलाकर इस पर सिर्फ राजनीति होगी, इसके अलावा नहीं होगा।
आ, इस पूरे घटनाक्रम के बाद बीजेपी की ओर से भी बयान आया। अजय आलोक ने कहा कि 10-15 दिन में नीतीश कुमार इस्तीफा दे देंगे।
नहीं, उन्होंने किस बिना पे कहा है वो देखिए, ये जब से ही विपक्षी दलों की एक बैठक पटना में नीतीश कुमार ने कन्वीन की, तब से ये कहा जा रहा है कि उस बैठक में राहुल गांधी को नेता बनाने की कोशिश हुई और इसीलिए जेडीयू के लोग परेशान हैं कि हम राहुल गांधी को नेता मानने को तैयार नहीं है, इसीलिए एनसीपी के लोग परेशान थे और इसीलिए वो टूट हो गई। जबकि आप अगर ग्राउंड पे जाके पता करते या महाराष्ट्र की राजनीति को अगर कोई क्लोजली फॉलो करता तो this was waiting to happen. Ajit Pawar को बाहर जाना था, उनको बीजेपी के साथ उनका मिलना करीब करीब तय माना जा रहा था। ये उनके क्षेत्र में पूना और उसके सतारा, उसके आसपास अगर आप घूमते तो आपको बता देते लोग कि अजीत पवार तो एक न एक दिन निकलेंगे, वो शरद पवार को से हटकर या तो शरद पवार के आशीर्वाद से चले जाएं या शरद पवार को छोड़कर वो उस तरफ चले जाएं। तो ये एक नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश होगी कि आ, सब कुछ सहज नहीं है। आ, ये भी कहा जाएगा कि नीतीश कुमार इस्तीफा दे सकते हैं, वो तमाम बातें कही जाएंगी। वो अपने कार्डर के लिए, उ, उ, उनके उनके आत्मसंतोष के लिए ये बात कही जाती है कि नीतीश कुमार कमज़ोर हो रहे हैं, नीतीश कुमार के लोग उनका उनको छोड़कर जाएंगे, उनकी पार्टी में बिखराव हो जाएगा। तो ये वो अपने काडर को समझाने के लिए, और प्रवक्ता का काम होता है, प्रवक्ता ये बात कहेगा, उनके बड़े नेता ये बात कहेंगे। जैसे तेजस्वी, lalu yadav, नीतीश कुमार वो अपने काडर को रिजुविनेट करने की कोशिश करते हैं, उसको ऑन टोज पे लाने की कोशिश करते हैं, उसी तरीके से भाजपा की तरफ से ये तमाम बयानबाजी अभी से लेकर 24 तक और 25 तक आप ये देखेंगे, 24 में नतीजा कुछ भी हो, आप 25 में भी ये इन घटनाओं को देखेंगे कि भ्रष्टाचार एक बड़ा मुद्दा होगा और उसमें लैंड फॉर जॉब फिगर करेगा कहीं ना कहीं।
एक आखिरी सवाल और आपसे जानना चाहूंगा कि अगर तेजस्वी की गिरफ्तारी हो जाती है, फिर आगे Bihar की राजनीति का क्या होगा, क्या सियासत रहेगी?
देखिए, ये कहना मुश्किल है कि गिरफ्तारी होगी नहीं होगी। अगर उनकी गिरफ्तारी होती है तो ये चूंकि मामला पॉलिटिकल हो चुका है, भाजपा उस पर आक्रमण करेगी कि जो व्यक्ति डॉक में था वो उसको cbi ने जेल में भेजा है और cbi की जांच में सबूत सामने आए हैं जिसके आधार पे जेल भेजा गया है। तो वो अपनी बात को रखेंगे जनता के सामने कि ये भ्रष्टाचारी लोग थे, इससे नीतीश कुमार पे दबाव बढ़ेगा। वो बार बार ये कहते रहे हैं क्राइम, कम्युनलिज्म और करप्शन से समझौता हम नहीं करेंगे, और वही बात हुई। देखिए, करप्शन के केस में पहले से lalu yadav को जेल हो चुकी है या वो सजा याफ्ता है, अब बेटे भी जेल में हैं, और ऐसे आदमी से नीतीश कुमार गरभैया कर यहाँ सरकार चला रहे हैं और प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे हैं।
सपना देख रहे हैं।
और दूसरी तरफ lalu yadav, उनकी पार्टी, अब नीतीश कुमार भी और उनकी पार्टी भी ये बात कहेगी। अब वो डिफेंड करने लगे हैं, पहले एक ज़माने में शिकायत करता थे वो, लेकिन वो डिफेंड करने लगे हैं कि ये मामला तो बंद हो चुका था, अगर मामले में मेरिट था तो पहले कार्रवाई होनी चाहिए थी। ऐसा क्यों होता है जब नीतीश कुमार lalu yadav के साथ चले आते हैं तभी इस पे तेजी दिखाई देती है? तो वो अपने तरीके से जनता तक पहुंचना चाहेंगे और ये बात बताना चाहेंगे कि ये विक्टिमाइजेशन ऑफ politics का एक बेहतरीन एग्जाम्पल है। तो पूरा मामला पॉलिटिकल होगा, अपने अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी को एड्रेस करने की कोशिश होगी।
तो कुल मिलाकर के ये देखना अहम होगा कि cbi अपनी इस जांच में, अपनी चार्जशीट में आगे क्या करती है, क्योंकि अभी तक कुल लगभग 16-17 लोगों का इसमें नाम आया है। Tejashwi Yadav का पहली बार नाम आया है, हालांकि उनके परिवार के और लोगों का नाम आ चुका था।
अब ये देखना अहम होगा कि Bihar की सियासत में आगे क्या होगा और Tejashwi Yadav के साथ जब cbi ने चार्जशीट में नाम दाखिल किया है उसके बाद क्या होगा, इस पूरे मुद्दे पर हमारी पूरी नजर रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका शामिल होने के लिए, आप सभी का शुक्रिया।